आज हम डिस्कस करेंगे एचपी बोर्ड के द्वारा कंडक्ट करवाया गया HP TGT arts का टेट का पेपर। इसमें हम जीके वाला सेक्शन डिस्कस करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जीके के पूछे गए थे। तो चलिए जल्दी से जल्दी शुरू करते हैं वीडियो को। तो सेक्शन टू से हम स्टार्ट करते हैं, general awareness and environmental studies. Thirty one question देखिए यहाँ पर पूछा गया है, बीजक वाज रिटर्न बाय, यानी कि बीजक किसकी रचना है? तो बीजक रचना है कबीर की, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। Next question, Al Biruni came to India with, Al Biruni किसके साथ भारत आया था? अल बरूनी भारत आया था महमूद गजनवी के साथ, डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। थर्टी थ्री में among the following who was elected president of India unopposed, निम्नलिखित में से कौन निर्विरोध भारत का राष्ट्रपति चुना गया था? वो चुने गए थे Neelam Sanjiva Reddy, option number C यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। थर्टी फोर में which of the mountain range in the is the oldest in India, Bharat की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? वो है अरावली पर्वत श्रृंखला, ये भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है, A option correct answer. Thirty five में which country will host sixteenth BRICS summit, सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ये करेगा रसिया, रूस, हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट पूछा गया है bank rate is the rate, इनके बैंक दर वह दर है जिसमें जिस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को उधार देता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, at which Reserve Bank of India lends money to commercial bank, B option correct answer. Thirty seven में which river is called sorrow of Bihar due to frequent flood, बार बार आने वाली बाढ़ के कारण किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? ये कहा जाता है कोसी नदी को, option number C correct answer thirty seven का। थर्टी एट में देखिए, where will the will the nineteen summit of G twenty nation twenty twenty four take place, G twenty देशों का उन्नीसवां शिखर सम्मेलन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर कहाँ होगा? ये होगा रियो डी जनेरियो ब्राजील में, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। थर्टी नाइन में what is the term of the जज जजेस of international court of justice, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितना होता है? ये होता है नाइन ईयर्स, नौ वर्ष का, option number B correct answer. Forty में देखिए, recently cyclone Remal was in news, who named the cyclone Remal, हाल ही में चक्रवात रेमल खबरों में था, इस चक्रवात का नाम रेमल किसने रखा है? ये रखा है ओमान ने, ऑप्शन नंबर डी ओमान यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा फोर्टी का। फोर्टी वन में यहाँ पर देखिए, when was the women's reservation bill Nari Shakti Vandan Adhiniyam pass in Lok Sabha, महिला आरक्षण विधेयक नारी शक्ति वंदन अधिनियम लोकसभा में कब पारित हुआ? ये पारित हुआ है इक्कीस सितंबर दो हज़ार तेईस को, option number C correct answer. आगे पूछा गया है Ryder Cup is related to which sport, Ryder Cup किस खेल से संबंधित है? ये गोल्फ से संबंधित है, option number A correct answer रहने वाला है। फोर्टी थ्री में पूछा गया है the decision of which case of Supreme Court gave rise to the concept of basic structure of constitution, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के किस मुकदमे के निर्णय से संविधान की मूल संरचना की अवधारणा की उत्पत्ति हुई? वो था Kesavananda Bharati case, option number C यहाँ पर राइट आंसर होगा, केशवानंद भारती केस।
44 में यहाँ पर बोला गया है which river cross crosses the equator twice. कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है? वो है Congo river. Option number A correct answer. 45 में government of India for the first time nationalised 14 large commercial banks in the year. Bharat सरकार ने किस वर्ष प्रथम बार 14 बड़े व्यापारिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया? 1969, उन्नीस सौ उनहत्तर। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। 46 में which day is celebrated as world football day by UN recently. हाल ही में संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस दिन को फुटबॉल दिवस घोषित किया? 25 मई, मई को। Option number C twenty fifth May correct answer. 47 में in the recently concluded Himachal Pradesh legislative assembly by election who has won from Lahaul Spiti assembly constituency. हाल ही में संपन्न हुए हिमाचल प्रदेश विधानसभा के उपचुनाव में लाहौल स्पीति विधानसभा क्षेत्र से कौन विजयी रहा? वो रही हैं Anuradha Rana. Option number B correct answer. 48 में who built the famous Panchvaktra temple of Mandi. Mandi का प्रसिद्ध पंचवक्त्र मंदिर किसने बनवाया था? ये बनवाया था राजा सिद्धसेन ने। Option number C right answer रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है in which district of is Nako lake. Nako झील किस जिले में स्थित है? किन्नौर जिले में। Option number B correct answer. 50 में देखिए the author of the book Tarikh Riyasat Sirmaur is. Tarikh Riyasat Sirmaur नामक पुस्तक के लेखक कौन है? वो है Kanwar Ranjor Singh. Option number C यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। Forty one, sorry, fifty one में यहाँ पर पूछा गया है as per 2011 census what is the literacy rate of Himachal Pradesh. 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश की साक्षरता दर क्या है? वो है 82.80%। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर रहने वाला है। Next question 52, which team won the 2024 IPL trophy. 2024, 2024 IPL trophy किस टीम ने जीती है? ये जीती है Kolkata Knight Riders. B option correct answer. Next में बोला गया है who was the first speaker of Himachal Pradesh legislative assembly. Himachal Pradesh विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? वो थे Jayawant Ram. D option correct answer. आगे पूछा गया है what amount will be provided by Himachal Pradesh government to the eligible children in the age group 0 to 14 year under Mukhyamantri Sukh Ashray Yojana. Himachal Pradesh सरकार द्वारा मुख्यमंत्री सुख आश्रय योजना के तहत 0 से 14 वर्ष आयु वर्ग के बच-, पात्र बच्चों को कितनी धनराशि प्रदान की जाएगी? तो उन्हें धनराशि प्रदान की जाएगी एक हज़ार रुपये प्रति माह। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। और जो बच्चे, अ, 14 टू 18 एज ग्रुप के हैं उन्हें दी जाएगी पच्चीस रुपये।
55 में बोला गया है who is the current controller and auditor general of India. Bharat वर्तमान में भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन है? वो हैं Girish Chandra Murmu. Option number B correct answer. Next 56 में बोला गया है who is the present who who is at present the Rajya Sabha member from Himachal Pradesh. वर्तमान में हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा सदस्य कौन है? वो है Harsh Mahajan. Option number B correct answer. 57 में देखिए where is Kunzum pass located. Kunzum दर्रा कहाँ पर स्थित है? ये स्पीति घाटी में स्थित है। सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर रहने वाला है। 58 में देखिए कैपिटल ऑफ कनाडा, यहाँ पर पूछी गई है कनाडा की राजधानी, वो है Ottawa. Option number C correct answer. 59 में यहाँ पर पूछा गया है in the recently concluded eighteenth Lok Sabha elections which candidate won with the highest victory margin. हाल ही में संपन्न हुए 18वीं लोकसभा चुनाव में किस उम्मीदवार ने सबसे अधिक अंतर से जीत हासिल की? वो, वो थे Shankar Lalwani. Option number C यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा 59 का। आगे जीके का नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन पूछा गया है अंडर द इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना how much monthly stipend will be provided by the Himachal Pradesh government to the eligible women. Indira Gandhi Pyari Behna Sukh Samman Nidhi Yojana के तहत हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा पात्र महिलाओं को मासिक कितने रुपए की धनराशि दी जाएगी? आसान क्वेश्चन है, 1500 रुपये दिए जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो इसी के साथ अभी हमने जीके वाला सेक्शन जो था वो हमने डिस्कस कर लिया। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए जल्दी से मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। Thank you for watching patiently.